अध्याय दो, ब्रह्म विद्या योग। संजय बोले, इस तरह करुणा से व्याप्त, आंसू भरे, व्याकुल नेत्रों वाले शोक युक्त अर्जुन से भगवान कृष्ण ने कहा। श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, इस समय तुम्हें यह कायरता कैसे प्राप्त हुई? यह श्रेष्ठ मनुष्यों के आचरण के विपरीत है तथा यह ना तो स्वर्ग प्राप्ति का साधन है और ना कीर्ति देने वाला ही है। इसलिए हे अर्जुन, तुम कायर मत बनो, यह तुम्हें शोभा नहीं देता। तुम अपने मन की दुर्बलता को त्याग कर युद्ध करो। अर्जुन बोले, हे कृष्ण, मैं इस रणभूमि में भीष्म और द्रोण के विरुद्ध बाणों से कैसे युद्ध करूं? हे कृष्ण, वे दोनों ही पूजनीय हैं। इन महानुभाव गुरुजनों को मारने से अच्छा इस लोक में भिक्षा का अन्न खाना है, क्योंकि गुरुजनों को मारकर तो इस लोक में उनके रक्त से सने हुए अर्थ और काम रूपी भोगों को ही तो भोगूंगा। और हम यह भी नहीं जानते कि हम लोगों के लिए युद्ध करना या ना करना, इन दोनों में कौन सा काम अच्छा है, अथवा यह भी नहीं जानते कि हम जीतेंगे या वे जीतेंगे। जिन्हें मारकर हम जीना भी नहीं चाहते, वे ही धृतराष्ट्र के पुत्र हमारे सामने खड़े हैं। इसीलिए कर्तव्य पथ से भ्रमित मैं आपसे पूछता हूँ कि मेरे लिए जो निश्चय ही कल्याणकारी हो उसे आप कृपा कहिए। मैं आपका शिष्य हूँ, शरण में आए मुझको आप शिक्षा दीजिए। पृथ्वी पर राज्य तथा देवताओं का स्वामित्व प्राप्त कर कर भी मैं ऐसा नहीं देखता हूँ जिससे हमारे इंद्रियों को सुखाने वाला शोक दूर हो सके। संजय बोले, हे राजन, अर्जुन श्री कृष्ण भगवान से मैं युद्ध नहीं करूंगा यह कहकर चुप हो गया। हे भरतवंशी धृतराष्ट्र, दोनों सेनाओं के बीच में उस शोकयुक्त अर्जुन को श्री कृष्ण हंसते हुए से ये वचन बोले। श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, तुम ज्ञानियों की तरह बातें करते हो, लेकिन जिनके लिए शोक नहीं करना चाहिए उनके लिए शोक करते हो। ज्ञानी मृत या जीवित किसी के लिए भी शोक नहीं करते। ऐसा नहीं है कि मैं किसी समय नहीं था अथवा तुम नहीं थे या ये राजा लोग नहीं थे, और ना ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे। जैसे इसी जीवन में जीवात्मा बाल, युवा और वृद्ध शरीर प्राप्त करता है, वैसे ही जीवात्मा मृत्यु के बाद दूसरा नया शरीर प्राप्त करता है। इसलिए धीर मनुष्य को मृत्यु से घबराना नहीं चाहिए। हे अर्जुन, इंद्रियों के विषयों से संयोग के कारण होने वाली सर्दी गर्मी और सुख दुख क्षण भंगुर और अनित्य हैं। इसलिए हे अर्जुन, तुम उसको सहन करो। हे पुरुष श्रेष्ठ, दुख और सुख में समान भाव से रहने वाले जिस धीर मनुष्य को इंद्रियों के विषय व्याकुल नहीं कर पाते, वह मोक्ष का अधिकारी होता है। असत वस्तु नाशवान और सत अविनाशी होता है। ज्ञानी असत और सत दोनों को तत्व से जानते हैं। उस अविनाशी आत्मा को जानो जिससे यह सारा जगत व्याप्त है। इस अविनाशी का नाश कोई भी नहीं कर सकता है। इस अविनाशी जीवात्मा के सब शरीर नाशवान हैं। इसलिए हे अर्जुन, तुम युद्ध करो। जो इस आत्मा को मारने वाला या मरने वाला मानते हैं, वे दोनों ही नासमझ हैं, क्योंकि आत्मा ना किसी को मारता है और ना किसी के द्वारा मारा जा सकता है।
आत्मा कभी ना जन्म लेता है और ना ही मरता है। आत्मा का होना फिर ना होना नहीं होता है। शरीर के नाश होने पर आत्मा का नाश नहीं होता। हे अर्जुन, जो मनुष्य आत्मा को अविनाशी, नित्य, जन्म रहित और सनातन जानता है, वह कैसे किसको मरवाएगा और कैसे किसको मारेगा? जैसे मनुष्य अपने पुराने वस्त्रों को उतार कर दूसरे नए वस्त्र धारण करता है, वैसे ही जीव मृत्यु के बाद अपने पुराने शरीर को त्याग कर दूसरा नया शरीर प्राप्त करता है। शस्त्र इस आत्मा को नहीं काट सकते, अग्नि इसको जला नहीं सकती, जल इसको गीला नहीं कर सकता और वायु इसे सुखा नहीं सकती। आत्मा को अविनाशी और निर्विकार कहा जाता है। अतः आत्मा को ऐसा जानकर तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए। हे अर्जुन, यदि तुम शरीर में रहने वाला जीवात्मा को पैदा होने वाला तथा मरने वाला भी मानो तो भी तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए, क्योंकि जन्म लेने वाले की मृत्यु निश्चित है और मरने वाले का जन्म निश्चित है। अतः जो अटल है उसके विषय में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए। हे अर्जुन, सभी प्राणी जन्म से पहले और मृत्यु के बाद नहीं दिखते, केवल जन्म और मृत्यु के बीच में ही दिखते हैं। फिर इसमें शोक करने की क्या बात है? कोई इस आत्मा को आश्चर्य की तरह देखता है, कोई इसका आश्चर्य की तरह वर्णन करता है, कोई इसे आश्चर्य की तरह सुनता है और कोई इसके बारे में सुनकर भी नहीं समझ पाता है। हे अर्जुन, सबके शरीर में रहने वाला यह आत्मा अमर है, इसलिए किसी भी प्राणी के लिए तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए और अपने स्वधर्म की दृष्टि से भी तुम्हें अपने कर्तव्य से हटना नहीं चाहिए, क्योंकि क्षत्रिय के लिए धर्म युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्याणकारी कर्म नहीं है। हे अर्जुन, अपने आप प्राप्त हुआ युद्ध स्वर्ग के खुले हुए द्वार जैसा है, जो सौभाग्यशाली क्षत्रियों को ही प्राप्त होता है। और यदि तुम इस धर्म युद्ध को नहीं करोगे तब अपने स्वधर्म और कीर्ति को खोकर पाप को प्राप्त होंगे तथा सब लोग बहुत दिनों तक तुम्हारी अपकीर्ति की चर्चा करेंगे। अपमान मृत्यु से बढ़कर है। महारथी लोग तुम्हें डरकर युद्ध से भागा हुआ मानेंगे और जिनके लिए तुम बहुत माननीय हो उनकी दृष्टि से तुम नीचे गिर जाओगे। तुम्हारे बैरी लोग तुम्हारी निंदा करते हुए तुम्हारी बहुत बुराई करेंगे। तुम्हारे लिए इससे अधिक दुखदाई और क्या होगा? युद्ध में मरकर तुम स्वर्ग जाओगे या विजयी होकर पृथ्वी का राज्य भोगोगे। इसलिए हे अर्जुन, तुम युद्ध के लिए निश्चय करके खड़े हो जाओ। सुख दुख, लाभ हानि और जीत हार की चिंता ना करके मनुष्य को अपनी शक्ति के अनुसार कर्तव्य कर्म करना चाहिए। ऐसे भाव से कर्म करने पर मनुष्य को पाप अर्थात कर्म का बंधन नहीं लगता। हे अर्जुन, मैंने सांख्य मत का यह ज्ञान तुमसे कहा। अब कर्म योग का विषय सुनो। जिस ज्ञान से युक्त होकर तुम कर्म के बंधन से मुक्त हो जाओगे, कर्म योग में आरंभ अर्थात बीज का नाश ही नहीं होता तथा उल्टा फल भी नहीं मिलता है। इस निष्काम कर्म योग रूपी धर्म का थोड़ा सा भी अभ्यास जन्म मरण रूपी महान दुख से रक्षा करता है। हे अर्जुन, कर्म योगी केवल ईश्वर प्राप्ति का ही दृढ़ निश्चय करता है, परंतु सकाम मनुष्यों की इच्छाएं अनेक और अनंत होती हैं।
हे अर्जुन, सकामी अविवेकी जन जिन्हें वेद के मधुर संगीतमय वाणी से प्रेम है, वेद को यथार्थ रूप से नहीं समझने के कारण ऐसा समझते हैं कि वेद में भोगों के सिवा और कुछ है ही नहीं। वे कामनाओं से युक्त स्वर्ग को ही श्रेष्ठ मानने वाले, भोग और धन को प्राप्त कराने वाली अनेक धार्मिक संस्कारों को बताते हैं, जो पुनर्जन्म रूपी कर्म फल को देने वाले होते हैं। भोग और ऐश्वर्य ने जिनका चित्त हर लिया है, ऐसे व्यक्ति के अंतःकरण में भगवत प्राप्ति का दृढ़ निश्चय नहीं होता और वे परमात्मा का ध्यान नहीं कर सकते हैं। हे अर्जुन, वेदों के कर्म कांड का विषय प्रकृति के तीनों गुणों से संबंधित है। तुम तीनों गुणों से परे परमात्मा में स्थित कुशल क्षेम ना चाहने वाले और आत्मभाव वाले बनो। ब्रह्म को तत्व से जानने वालों के लिए वेदों की उतनी ही आवश्यकता रहती है जितनी महान सरोवर के प्राप्त होने पर एक छोटे जलाशय की। केवल कर्म करना ही मनुष्य के वश में है, कर्म फल नहीं। इसलिए तुम कर्म फल की आसक्ति में ना फंसो तथा अपने कर्म का त्याग भी ना करो। हे अर्जुन, परमात्मा के ध्यान और चिंतन में स्थित होकर सभी प्रकार की आसक्तियों को त्याग कर तथा सफलता और असफलता में सम होकर अपने कर्तव्य कर्मों का भलीभांति पालन करो। मन का स्थिर भाव में रहना ही कर्म योग का फल है। स्थिर मन प्रदान करने वाला निष्काम कर्म योग से सकाम कर्म बहुत घटिया है। अतः हे अर्जुन, तुम निष्काम कर्म योगी बनो, क्योंकि फल की इच्छा रखने वालों को असफलता का दुख होता है। कर्म फल की आसक्ति त्याग कर कर्म करने वाला निष्काम कर्म योगी इसी जीवन में पाप और पुण्य से मुक्त हो जाता है। इसलिए तुम निष्काम कर्म योगी बनो। फल की आसक्ति से असफलता का भय होता है, जिसके कारण कर्म अच्छी तरह नहीं हो पाता है। निष्काम कर्म योग को ही कुशलतापूर्वक कर्म करना कहते हैं। ज्ञानी कर्म योगी जन कर्म फल की आसक्ति को त्याग कर जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाते हैं तथा परम शांति को प्राप्त करते हैं। जब तुम्हारी बुद्धि मोह रूपी दलदल को पार कर जाएगी, उस समय तुम शास्त्र से सुने हुए और सुनने योग्य वस्तुओं से भी वैराग्य प्राप्त करोगे। जब अनेक प्रकार के प्रवचनों को सुनने से भ्रमित हुई तुम्हारी बुद्धि परमात्मा के स्वरूप में स्थिर हो जाएगी, उस समय तुम समाधि में परमात्मा से युक्त हो जाओगे। अर्जुन बोले, हे केशव, समाधि प्राप्त स्थिर बुद्धि वाले आत्मज्ञानी स्थित प्रज्ञ मनुष्य का क्या लक्षण है? स्थिर बुद्धि वाला मनुष्य कैसे बोलता है, कैसे बैठता है, कैसे चलता है? श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, जिस समय साधक अपने मन की संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण रूप से त्याग देता है और आत्मा में आत्मानंद से ही संतुष्ट रहता है, उस समय वह स्थित प्रज्ञ कहलाता है। दुख से जिनका मन उद्विग्न नहीं होता, सुख की जिसको इच्छा नहीं होती तथा जिसके मन से राग, भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं, ऐसा मुनि स्थित प्रज्ञ कहा जाता है।
जिसे किसी भी वस्तु में आसक्ति ना हो, जो शुभ को प्राप्त कर प्रसन्न ना हो और अशुभ से द्वेष ना करे, उसकी बुद्धि स्थिर है। जब साधक सब ओर से अपनी इंद्रियों को विषयों से इस तरह हटा ले जैसे कछुआ विपत्ति के समय अपनी रक्षा के लिए अपने अंगों को समेट लेता है, तब उसकी बुद्धि स्थिर समझनी चाहिए। इंद्रियों को विषयों से हटाने वाले मनुष्यों से विषयों की इच्छा तो हट भी जाती है, परंतु विषयों की आसक्ति दूर नहीं होती। परमात्मा के स्वरूप को ज्ञान द्वारा भली भांति समझकर स्थित प्रज्ञ मनुष्य विषयों की आसक्ति से भी दूर हो जाता है। हे अर्जुन, इंद्रिय संयम का प्रयत्न करते हुए ज्ञानी मनुष्य के मन को भी चंचल इंद्रियां बलपूर्वक हर लेती हैं। इसलिए साधक अपनी इंद्रियों को वश में करके मुझ में श्रद्धापूर्वक ध्यान लगाकर बैठे, क्योंकि जिसकी इंद्रियां वश में होती हैं उसी की बुद्धि स्थिर होती है। विषयों का चिंतन करने से विषयों में आसक्ति होती है, आसक्ति से विषयों के सेवन करने की इच्छा उत्पन्न होती है और इच्छा पूरी नहीं होने से क्रोध होता है। क्रोध से अज्ञान उत्पन्न होता है, अज्ञान से मन भ्रष्ट हो जाता है, मन भ्रष्ट होने से बुद्धि का नाश होता है और बुद्धि का नाश होने से मनुष्य का पतन होता है। राग द्वेष से रहित संयमी साधक अपने वश में की हुई इंद्रियों द्वारा विषयों को भोगता हुआ शांति प्राप्त करता है। शांति से सभी दुखों का अंत हो जाता है और शांतचित्त मनुष्य की बुद्धि शीघ्र ही स्थिर होकर परमात्मा से युक्त हो जाती है। ईश्वर से अयुक्त मनुष्य के अंतःकरण में ना ईश्वर का ज्ञान होता है, ना ईश्वर की भावना ही। भावनाहीन मनुष्य को शांति नहीं मिलती और अशांत मनुष्य को सुख कहाँ। जैसे जल में तैरती नाव को तूफान उसे अपने लक्ष्य से दूर धकेल देता है, वैसे ही इंद्रिय सुख मनुष्य की बुद्धि को गलत रास्ते की ओर ले जाता है। इसलिए हे अर्जुन, जिसकी इंद्रियां वश में होती हैं उसकी बुद्धि स्थिर रहती है। सब प्राणियों के लिए जो रात्रि है उसमें संयमी मनुष्य जागता रहता है और जब साधारण मनुष्य जागते हैं तत्वदर्शी मुनि के लिए वह रात्रि के समान होता है। जैसे सभी नदियों के जल समुद्र को बिना विचलित करते हुए परिपूर्ण समुद्र में समा जाते हैं, वैसे ही सब भोग जिस संयमी मनुष्य में विकार उत्पन्न किए बिना समा जाते हैं, वह मनुष्य शांति प्राप्त करता है, ना कि भोगों की कामना करने वाला। जो मनुष्य सब कामनाओं को त्याग कर इच्छा रहित, ममता रहित तथा अहंकार रहित होकर विचरण करता है, वही शांति प्राप्त करता है। हे अर्जुन, यही ब्रह्मी स्थिति है जिसे प्राप्त करने के बाद मनुष्य मोहित नहीं होता। अंत समय में भी इस स्थिति में रहकर मनुष्य ब्रह्म निवारण प्राप्त करता है। यहाँ दूसरा अध्याय समाप्त होता है।